आज देश के दूसरे रास्टपती और तताकतित दर्शनेक डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्ण का जनम दिन है। लेकिन विवाद ये है कि इस किताब को सर्वपली राधा कृष्णन ने लिखा ही नहीं था। लेकिन राधा कृष्णन ने उनकी थिस्स पास करने में दो साल का वक्त लगा दिया। और इसी बीच डॉक्टर राधा कृष्णन ने आनन फानन में लंदन से इस पीचडी को पुस्तक के रूप में अपने नाम से प्रकाशित करा लिया। पुस्तक शप्ते ही जदुनाथ सिना को पीचडी की डिग्री ब्यू प्लब्द करा दी गई। लेकिन किताब जैसे ही बाजार में आई जदुनाथ सिना हैरान रहे गए। वो अपने आपको ठगा महसूस करने लगे। क्योंकि राधा कृष्णन की किताब उनकी पीचडी की हूब हूपी थी। All India Radio News के संपादक और वरिष्ट परद्रकार महिंदर यादव फेस्बुक पर लिखते हैं। राधा कृष्णन के किताब में अध्याई पूरे के पूरे वही हैं जो थिसिस में हैं। वे जल्दबाजी में थे। शायद इसलिए थोड़ी बहुत भी हिराफेरी नहीं कर पाए। किताब भी बहुत बड़ी थी। दो भागों में थी। कम से कम दो हजार पेज की। इतनी जल्दी वे बदलाव नहीं कर पाए। अन्य था समय होता तो वो कुछ ना कुछ हेरा फेरी कर ही लेते। थिसिस चोड़ी के जवाब में राधा कृष्णन सिर्फ इतना ही कहते रहे कि इतिफाक से जदुनाद की थिसिस और मेरी किताब की सामगरी मिलती है। तरक वही कि स्त्रोत एक था, विश्य एक था, आदी आदी। राधा कृष्णन अपनी किताब को जदुनाद की थिसिस से अलग साबित नहीं कर पाए। ये मोडरन जिव्यू में छपे जदुनाद के लेखों और राधा कृष्णन के प्रकाशित जवाब उसे सपस्च होता है। लेकिन इसके बाद जदुनाद सिना कोट पहुँच गए। उन्होंने राधा कृष्णन पर 20,000 रुपए का दावा ठोक दिया। इसके बदले में राधा कृष्ण ने भी जदुनाद पर एक लाख रुपए का मान हानी दावा ठोक दिया। लेकिन जैसे ही में पेश की सारा भीद खुल गया रादा कृष्णन की किताब का एक एक शब्द जदुनात सिना की रिसर्च से मिलता था इससे रादा कृष्णन घबरा गए और उन्हें बदनामी का डर सताने लगा उस समय रादा कृष्णन देश की प्रमुखस्तियों में से एक थे जाने के लिए भारतिय जनसंग के संस्थापक डोक्टर श्याम प्रसाद मुखर जी ने एहम भूमी का निभाई डोक्टर श्याम प्रसाद मुखर जी उस समय कलकत्ता युनिवर्सिटी के वाइश चांसलर थे उन्होंने अदालत के बाहरी दोनों में समझोता करा दिया कहा जो लेक पत्र पत्रिकाओं में छपने के लिए भीजा करते थे संपादक उन्हें बेकार भाशा और सतही मानकर खारिज कर दिया करते थे जब केस की बात आई तो मोडरन रिवी को रादा कृष्णन ने पत्र लिखा उसमें उन्होंने अपनी इन खामियों का भी जिक्र किय रादा कृष्ण का ये पत्र साबित करता है कि थिसिश्चोरिका केस कोर्ट में गया था वहीं फोर्वर्ड प्रेस की वेबसाइट पर गोतम राणे सागर अपने लेक में लिखते हैं रादा कृष्णन ने 1921 में जब मैसूर से अगर कलकत्ता विश्वे दहले में कारिया भर संभाला तबी से उनके ज्यान और प्रतीभा पर उंगलिया उठने लगी थी उनकी प्रतिगामी सोच स्टूडेंट्स को पसंद नहीं आती थी अंग्रेजी और बंगला भाशाओ पर इनकी धिली पकड़ के चलते उन्हें छात्र छात्राओं के बीच शर्मिंदा होना पड़ता था जिस व्यक्ति की सबसे प्रसिद किताब पर ही साइतिक चोरी का आरोप लगा हो और ये आरोप साबित भी हुआ हो उस व्यक्ति के नाम पर शिक्षक दिवस मनाने का उचित्ते क्या है जहां तक उनकी दार्शनिकता का प्रशन है डुक्टर अंबेटकर ने अपनी किताब जाती के विनाश में राधा कृष्णन के दार्शनिक तरकों के उचित्ते पर भी गंबीर सवाल उठाया है ऐसे में सवाल उठता है कि सर्वपली राधा कृष्णन के नाम पर शिक्षक दिवस क्यों मनाया जाता है दूसरी तरफ करांधी जोती सावित्री बाइफुले और फातिमा शेख जैसी हस्तियां हैं जिनोंने देश में लड़कियों के लिए पहला स्कूल खोला और अपना पूरा जीवन शिक्षा के लिए कुर्बान कर दिया लेकिन उनका कहीं जिकर तक नहीं होता मनुवादी इतियासकारों ने हमारे नायक और नाइकाओं के साथ बहुत अन्याय किया है ब्यूरो रिपोर्ट दशूद्र